हेलो, इस वीडियो में हम एरर्स के बारे में जानेंगे। तो जब हम एक्सेल में काम करते हैं तो हमारे सामने कभी-कभी कुछ एरर्स आ जाती है। तो ये एरर्स कैसे आती हैं, इनका हल कैसे किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो ये यहाँ पे एरर्स दी गई हैं, जिसमें सबसे पहले है हैश एरर, इसके बाद है एन एरर, इसके बाद है डिवाइड एरर, इसके बाद है नल एरर, इसके बाद है रेफरेंस एरर, इसके बाद है नेम एरर और इसके बाद है वैल्यू एरर। तो ये सभी एरर्स हैं, ये क्यों आती है और कब आती है, तो इसको हम यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम ये हैश एरर इसको यहाँ पे देखेंगे। तो ये एरर कब आती है, ये एरर उस टाइम आती है जब हम ये नंबर्स लिखते हैं। जैसे यहाँ पे कोई नंबर लिखे, ये देखो यहाँ पे हम नंबर एंटर करते हैं, ये ये नंबर कुछ एंटर किए और करने के बाद ये जो है ये नंबर यहाँ पे बाहर जा रहा है सेल से। तो जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये एरर आ जाएगी। ये देखो ये एरर आ गई है। तो इस एरर को हम यहाँ से हटाएंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे कॉलम की विड्थ को ज़्यादा करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये देखो डबल क्लिक किया तो ये एरर यहाँ पे चली जाएगी। अब ये डेसिमल यहाँ पे आ गया है तो इसको यहाँ पे हटाएंगे हम। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डिक्रीज डेसिमल यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये डेसिमल यहाँ से हट जाएंगे। तो इस तरह से हम ये, अगर ये एरर आ जाए तो इस तरह से हम इसको हटा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सेकंड एरर है एन ए एरर। तो एन ए एरर उस टाइम आती है जब हम कोई फार्मूला या फंक्शन लिखते हैं और ये फार्मूला या फंक्शन उस सेल को नहीं ढूंढ पा रहा है, तब ये एरर आती है। जैसे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू साइन लगाएंगे। इक्वल टू साइन लगाने के बाद यहाँ पे एन ए यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हम इसको प्लस करेंगे, प्लस किया, प्लस किसके साथ करेंगे, इसके साथ करेंगे। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये यहाँ पे एन ए एरर ये यहाँ पे आ जाएगी। ये एरर इसलिए आई क्योंकि यहाँ पे एन ए लिखा हुआ है, प्रॉपर यहाँ पे वैल्यू नहीं लिखी हुई है। तो अगर हम इस एरर को हटाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे। जैसे कोई भी नंबर एंटर करेंगे, सपोज करो हमने ये 50 नंबर ऐड किया, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये एरर यहाँ से चली जाएगी।
तो इस तरह से हम एन ए एरर को यहाँ से हटा सकते हैं। इसके बाद अगली जो एरर है वो है हैश डिवाइड बाय ज़ीरो। तो ये एरर कब आती है? ये एरर तब आती है जब फार्मूला या फंक्शन में ज़ीरो या ब्लैंक सेल से डिवाइड करने की हम कोशिश करते हैं, तब ये एरर आती है। ये देखो यहाँ पे सपोज करो यहाँ पे ज़ीरो नंबर ये दिया हुआ है, ये ज़ीरो लिखा हमने और यहाँ पे हम ये फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, ये इक्वल टू लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद इसको हमने डिवाइड करना है। ये देखो ये सेल पे क्लिक किया, बी फाइव ये सेल नेम यहाँ पे आ गया, इसको डिवाइड करना है हमने, ये डिवाइड ये हमने लिखा, डिवाइड लिखने के बाद यहाँ पे इस सेल पे क्लिक करेंगे, इससे हमने डिवाइड करना है। तो हम क्या करेंगे, जब एंटर प्रेस करेंगे तो हमारे पास ये देखो डिवाइड बाय ज़ीरो ये एरर आ जाएगी। तो जब हम कोई भी वैल्यू को ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो ये वैल्यू आ जाती है। अब हम इसको डिवाइड ब्लैंक से करेंगे, जैसे यहाँ पे ज़ीरो को यहाँ से डिलीट कर देंगे, ये डिलीट किए, इसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तब भी देखो ये जो है यहाँ पे डिवाइड बाय ज़ीरो ये एरर यहाँ पे आ जाएगी। इसको हम यहाँ से कैसे हटाएंगे, तो इसको हम यहाँ पे जैसे डिवाइड करेंगे, जैसे यहाँ पे लिखा टू, तो टू लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये एरर यहाँ से हट जाएगी। ये देखो एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद तो यहाँ से ये एरर हट जाएगी। इसके बाद जो अगली एरर है वो है नल एरर। ये एरर तब आती है जब हम प्रॉपर फार्मूला नहीं लिखते हैं, जैसे फार्मूला में कोमा की जगह स्पेस देना या ऑपरेटर का सही यूज़ ना करना, तब ये एरर आती है। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे। सपोज करो यहाँ पे हम फार्मूला लिखते हैं इक्वल टू साइन, ये लिखा, लिखने के बाद इसको ऐड करना है, इसके बाद स्पेस दिया, स्पेस के बाद इसको ऐड करना है। तो यहाँ पे हमने स्पेस दिया हुआ है, यहाँ पे हमने कोई भी ऑपरेटर यूज़ नहीं किया हुआ है। तो जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये एरर नल एरर यहाँ पे शो करेगा। ये देखो यहाँ पे नल एरर यहाँ पे आ जाएगी। तो अब हम इस एरर को सही करना चाहते हैं तो हम इसी के ऊपर, इस सेल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद अब हम इसको एडिट करेंगे। जैसे बी सिक्स यहाँ पे हम लिखेंगे प्लस सी सिक्स, लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ से ये एरर चली जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ से एरर को हटा सकते हैं। इसके बाद अगली जो एरर है ये है hash ref error. Ref error का मतलब ये होता है कि रेफरेंस एरर। जब हम कोई फार्मूला लिखते हैं और उसके बाद हम कॉलम या रो को डिलीट कर देते हैं तो उस समय ये एरर आती है। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे, जैसे यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद इसको प्लस करेंगे, प्लस यहाँ पे लिखा, इसके बाद इस सेल पे क्लिक करेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये यहाँ पे आ जाएगा वन सिक्स थ्री। इसके बाद क्या करेंगे हम, ये एक कॉलम को यहाँ से डिलीट कर देंगे। ये देखो सी कॉलम यहाँ पे हम इसको डिलीट कर देंगे, डिलीट पे क्लिक करेंगे। तो डिलीट पे क्लिक करने के बाद रेफरेंस एरर यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो डिलीट पे क्लिक किया तो डिलीट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये रेफरेंस एरर आ गई। तो कॉलम डिलीट करने के बाद यहाँ पे ये रेफरेंस एरर आ गई और ये देखो ऊपर भी यहाँ पे रेफरेंस एरर आ गई है। तो यहाँ पे हमने ये कॉलम डिलीट कर दिया है, उस वजह से ये एरर यहाँ पे आ रही है। अगर इस एरर को हम सही करना चाहते हैं तो सही करने के लिए हम अंडू करेंगे, कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे। ये कंट्रोल जेड प्रेस किया तो प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ से ये एरर हट जाएगी। इसके बाद है यहाँ पे हैश नेम एरर। तो ये एरर उस टाइम आती है जब हम फार्मूला के नेम की स्पेलिंग को गलत लिखते हैं, तब ये एरर आती है। तो इसको हम यहाँ पे समझेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखेंगे। तो यहाँ पे हम सम फार्मूला लगाएंगे। तो सम फार्मूला में हम सम की स्पेलिंग यहाँ पे गलत लिखेंगे, यहाँ पे एस यू एन लिखेंगे और इसके बाद रेंज सेलेक्ट करेंगे। ये रेंज सेलेक्ट की, इसको सम करना है, ब्रैकेट बंद की। बंद करने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे नेम एरर यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये नेम एरर यहाँ पे आ गई। तो नेम एरर उस टाइम आती है जब हम फार्मूला के नेम को गलत लिखते हैं, तब ये यहाँ पे एरर आती है। तो इसको सही करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये क्लिक किया तो ये देखो अब इसको यहाँ पे एडिट करेंगे, एस यू एन लिखा हुआ है, यहाँ पे एम लिखेंगे। यहाँ पे इसको डिलीट किया एन को और यहाँ पे हमने एम लिखा, ये सम लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो, तो ये देखो ये एरर यहाँ से चली जाएगी। इसके बाद है हैश वैल्यू एरर। तो ये एरर उस टाइम आती है जब हम गलत वैल्यू फार्मूला में लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे ऐड करेंगे वैल्यू को, इस वैल्यू को भी, इसको भी और इस वैल्यू को भी। तो यहाँ पे हमने इक्वल टू लिखा, लिखने के बाद इस वैल्यू को भी ऐड करेंगे, प्लस इस वैल्यू को ऐड करेंगे, इसके बाद प्लस इस वैल्यू को ऐड करेंगे। ये तीन वैल्यू यहाँ पे हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने तीनों सेल को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है, लेकिन यहाँ पे एक सेल जो है यहाँ पे गलत है। ये देखो ये वैल्यू यहाँ पे गलत है और ये दो वैल्यू यहाँ पे सही है। तो जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद हमारे पास ये वैल्यू एरर यहाँ पे आ जाएगी, वैल्यू एरर यहाँ पे आ गई। तो अगर इस वैल्यू एरर को हम यहाँ से हटाने जाते हैं तो हटाने के लिए एक तो क्या करना पड़ेगा हमें, ये जो वैल्यू है यहाँ पे यहाँ पे हम कोई नंबर एंटर करेंगे। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे 60 एंटर किया, ये 60 नंबर यहाँ पे एंटर कर दिया है। इसके बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो ये वैल्यू एरर यहाँ पे हट जाएगी। ये देखो, एंटर प्रेस किया तो यहाँ से ये वैल्यू एरर यहाँ से हट जाएगी। एक तो ये मेथड है इसको हटाने का। इसके बाद इसको अंडू करते हैं, ये अंडू किया, ये नेम यहाँ पे आ गया। इसके बाद दूसरे तरीके से अगर हम ये वैल्यू एरर को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। अब यहाँ से वैल्यू एरर को हटाना है तो हम ये ए नाइन ए नाइन जो है ये सेल है, यहाँ से इसको हटा देंगे। तो यहाँ पे हमने प्लस यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्लस और ए नाइन को यहाँ से हटा देंगे। ये देखो, ये हटाया। हटाने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये वैल्यू एरर यहाँ से चली जाएगी। ये देखो, एंटर प्रेस किया तो ये वैल्यू एरर यहाँ से चली गई। तो इस वीडियो में हमने ये जाना कि एरर्स कौन-कौन सी होती है, क्यों आती है और इनको हटाया कैसे जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।